अनम्टीवी को सब्स्क्राइब करें प्रेस करें बेल आइकोन और पाएं मुंबाई नावी मुंबाई एवं बॉल्यूड की ताजा तरीन खबरें 18 से 44 साल की उम्र के लोगों के लिए सोसाइटी स्थर पर आयोजित वैक्सिनेशन ड्राइब को लोगों का अच्छा खासा प्रतिसाथ मिला पोपरखेर ने घंसोली के बाद पाशिस्थित निल सिद्धी सोसाइटी में वैक्सिनेशन कैम्प का आयोजित किया गया था जहाँ सोसाइटी के लोगों ने बढ़ चड़ कर हिसा लिया कोरोना की सभी नियमों का पालन करते हुए सफ़लता पूर्व तरीके से ये शिबिर आयोजित किया गया जिसमें 500 से अधिक लोगोंने इस वैक्सिनेशन शिबिर का लाब लिया इस शिबिर के अधिक जानकारी देते हुए सोसाइटी के सदस्यों ने कहा कि सदस्यों के साथ-साथ उनके दिश्चेदार एवं दोस्तों को भी यहाँ वैक्सीन दी जा रही है करके देंगे विकर्जी देशनल ड्राइब अपना बाद में फ्रेंड्स तो वह इसा आज में को मालूम है जो वाट्सेप ग्रूप पे हैं उनको सबको मालूम है बट बेसिकलिया हमने जो देखा है यहाँ पर अमारी बिल्डिंग में सपोर्ट स्टाफ का इस तो उनको सम्झ कि यहाँ रहे हैं कि यह जो मतला उनको एकी टेंचिन है कि बुखार हुएगा तो क्या होगा हमारे घर वाले का तो उनको सुखाया बताया हमने कि बुखार नहीं आएगा यह जो बुखार आएगा इट टोटली डिफरेंट फ्रम दा जो कोविट का जो बुखाम सर्दी जिह पीर जो कि बुखार ह 먹고 सुखार आएगा जो कि जो मतली बुखार ओंटी होगा लिफकार मोशे होगाँ पlast बिफरेंटर मुखार मेटनाता हमने क्यों बुखार वाले की खैना गर्ण? तो वो सब एक्स्प्लेन करके सब अरेंजमेंट्स करके हमने प्लाइन करके आज वैक्सिनेशन ड्राइव कंडेक्ट किया है। नदेशन ड्राइव कंडेक्ट करके आज वैक्सिनेशन यह पर करने वाले हैं। तो हम लोग को ऐसा विननती है कि मिन्स हम लोग सबसें विननती है कि मिन्स सब लोग लगाईये, सेफ रही है और यह वैक्सिनेशन कुछ भी गलत नहीं है। यह बहुत फाइदे मन वेक्षिन है, इसे बहुत बेनेफिट्स भी है और प्लीस सब लोग लगाई है। Bureau Report, NMTV News झाल झाल